हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे कक्षा तीन, पाठ नौ, कब आऊँ कब आऊँ का बुक वर्क, ओके? कक्षा तीन, पाठ नौ, कब आऊँ का बुक वर्क। तो आप लोग बुक ओपन करेंगे, निकालेंगे पेज नंबर एट्टी। तो बच्चों, हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं। ये मैं आपको कॉपी में कराऊँगी, ओके? पहले हम बुक का वर्क करते हैं। कौ में की मात्रा कौ न कौन, छौ में छोटे की मात्रा छू, पौमा की मात्रा पा छुपा, ह में की मात्रा है, क ह की मात्रा हा, ह में चंद्रबिंदु हाँ, कौन छुपा है कहाँ। नौ में बड़ी की मात्रा नी, चौ में की मात्रा चे नीचे, कौ में की मात्रा के, व में की मात्रा वा आधा क, यो में की मात्रा यो, यो में की मात्रा यो, वाक्यों मौ में की मात्रा में, मैं में की मात्रा में, कौ में छोटे की मात्रा कुछ कुछ ह, र में बड़ी की मात्रा री हरी, भ र में बड़ी की मात्रा री हरी भरी, स आधा ब, ज ज में छोटी की मात्रा जी, यो में की मात्रा यो, यो में की मात्रा यो, सब्जियों, क में की मात्रा के, नौ में की मात्रा ना, म नाम, छ में छोटे की मात्रा छू, प में की मात्रा पे छुपे, ह में की मात्रा है, हेमा की मात्रा है, ढ में बड़े की मात्रा ढू, ढू में चंद्र बिंदु ढू, ढ में की मात्रा ढो, ढ में ओ की मात्रा ढो, टो में की मात्रा तो, ज रमा की मात्रा रा जरा। नीचे के वाक्यों में कुछ हरी भरी सब्जियों के नाम छुपे हैं, ढूंढो तो जरा। तो बच्चों ये वाक्य पढ़ना है, इसमें क्या छुपे हैं? हरी सब्जियों के नाम छुपे हैं, ओके? तो आपको उसको ढूंढना है। अब अब भौमा की मात्रा भाग, गौमा की मात्रा गो भागो, भौमा बड़ी की मात्रा भी, बौमा की मात्रा बा, रौ में छोटी की मात्रा री, स बारिश, हौ में की मात्रा हो, नौ में की मात्रा ने होने, ल ग में बड़ी की मात्रा गी लगी, ह में की मात्रा है। अब भागो भी बारिश होने लगी है। तो इसमें क्या छुपा है? एक सब्जी का नाम छुपा है, उसको आपको ढूंढना है, ओके? अब भागो भी बारिश होने लगी है। ये गो है ना, ये भी है, ये गो है, ये भी है, ये गोभी हो गई ना। तो क्या छुपा है इसमें? गौ में की मात्रा गो, भ में बड़ी की मात्रा भी, गोभी, ये सब्जी है ना। अब नेक्स्ट है मौमा की मात्रा माँ, मौ में बड़ी की मात्रा मु मामू, लौ में बड़ी की मात्रा ली, लौ में की मात्रा ला लीला, मौ में की मात्रा मौ, सौ में बड़ी की मात्रा सी मौसी, क हमा की मात्रा हा, हमें चंद्रबिंदु हाँ, हमें की मात्रा है, मामू लीला मौसी कहाँ है। अब इसमें क्या छुपा है? एक मुंह है, एक ली है। ये क्या हो गया? मौ में छोट बड़े की मात्रा मुँह, लौ में बड़ी की मात्रा ली, मूली। मूली भी सब्जी होती है ना। सौ में बड़ी की मात्रा सी, लौमा की मात्रा शीला, कौ में की मात्रा के, पौमा की मात्रा पा, स पास, ब की मात्रा बै ग बैग न हमें बड़ी की मात्रा ही हिमा की मात्रा ही नहीं हमें की मात्रा है। शीला के पास बैग नहीं है। इसमें क्या छुपा है देखिए आप दिमाग लगाएँगे। बैग न। ब की मात्रा बै ग न। बैगन सब्ज़ी है ना बच्चों? बैगन। ओके। इसमें बैगन है सब्ज़ी का नाम। ओके। अब है रोमा की मात्रा रा नौ में बड़ी की मात्रा नी रानी बौमे की मात्रा बो लौमे की मात्रा ले बो लौमे बड़ी की मात्रा ली बोली ह म सौमे की मात्रा से हमसे म त मत बौमे की मात्रा बो लौमे की मात्रा लो बोलो। रानी बोली हमसे मत बोलो। तो इसमें क्या है? समय की से म। सेम भी सब्ज़ी है ना? समय की मात्रा सेम सेम एक सब्ज़ी होती है ओके? सेमिया या सेम। एक सब्ज़ी होती है ओके? गमे की मात्रा गो पमा की मात्रा पा ल गोपाल क ब में बड़ी की मात्रा बू त र कबूतर उ मा की मात्रा ड़ा द की मात्रा दो। गोपाल कबूतर उड़ा दो। इसमें क्या है? पालक। पमा की मात्रा पालक। पालक हरी सब्ज़ी है ना? पालक ये सब्ज़ी है। इसमें कौन सी सब्ज़ी है? गोभी, इसमें मूली, इसमें बैगन, इसमें सेम और सेम, इसमें पालक। ओके, आ गया ना आपके समझ में? अब नेक्स्ट है सौ, हमें बड़ी की मात्रा ही जौ की मात्रा जोड़ हमें की मात्रा रे जोड़े, म में छोटी की मात्रा मी लौमा की मात्रा लाओ मिलाओ, सही जोड़े मिलाओ। प में प्रबदेन की मात्रा प्र सौमा की मात्रा सन सौमा की मात्रा सा प्रशंसा। थौमा की मात्रा ता रौमा बड़ी की मात्रा री फ रे। प्रशंसा का क्या हो गया? तारीफ़। प्रशंसा का अर्थ होता है तारीफ़। ओके? ब में बड़े की मात्रा, ब में छोटे की मात्रा बु लौमा की मात्रा लंद, बुलंद। बुलंद का क्या हो जाएगा? बुलंद ऊँची। बुलंद ऊ में चंद्रबिंदु ऊंच और में बड़ी की मात्रा ची ऊँची। बुलंद का हो जाएगा ऊँची। ओके? जो अब ब में छोटी की मात्रा बी, आधा ल, क में छोटे की मात्रा को ल, बिल्कुल का बिल्कुल का हो जाएगा कतई। ओके, इसको यहाँ यहाँ मिलाएँगे। ओके, ज ल न जलन जलन का ईर्ष्या। ओके, जलन का क्या हो जाएगा बच्चों? ईर्ष्या हो जाएगा। ओके, अब क्या बच गया?
अब क्या है? अ व आधा स य अवश्य ज़रूर। तो क्या हो गया? प्रशंसा का तारीफ़, बुलंद का ऊँची, बिल्कुल, कतई का बिल्कुल, ईर्ष्या, जलन, अवश्य ज़रूर ज़रूर का अवश्य, ओके। नेक्स्ट पेज निकालेंगे। म में छोटे की मात्रा मुँह ह में की मात्रा हा व र में की मात्रा रे मुहावरे। च में छोटी की मात्रा ची त्र में की मात्रा तो त्र में की मात्रा रो चित्रों क में की मात्रा को द में की मात्रा दे ख में की मात्रा को देखो। इन हमें की मात्रा है हेमा की मात्रा है इन्हें। द में की मात्रा देख कर देख कर त में छोटे की मात्रा तू म हमें की मात्रा है हेमा की मात्रा है। क में छोटे की मात्रा कुछ कुछ मु हमा की मात्रा हा व र में की मात्रा रे मुहावरे। यमा की मात्रा या क हमा की मात्रा हा व त में की मात्रा ते तेमा की मात्रा ते कहावतें। यमा की मात्रा याद याद आ त में बड़ी की मात्रा ती आती हमें की मात्रा है। ऊ न हमें की मात्रा है हेमंत की मात्रा है ल में छोटी की मात्रा ली खमे की मात्रा को लिखो। मुहावरे, चित्रों को देखो, क्या इन्हें देखकर तुम्हें कुछ मुहावरे या कहावत याद आती हैं, उन्हें लिखो। तो ये काय का चित्र है बच्चों, दिया है ना? और धमे की अ अ में चंद्र बिंदु अ धमे की मात्रा धे रमा की मात्रा रा अंधेरा। अंधेरा और ये दिया है चिराग। चिराग तले अंधेरा, ओके? आर स में बड़ी की मात्रा सी। ये कंगन है, ये हाथ है। हाथ कंगन को आरसी क्या? ओके? ये आस्तीन है, ये देखिए सांप, आस्तीन का सांप। ये ग्यारह, नौ दो ग्यारह होना, ओके? नौ दो ग्यारह होना। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे? अंधेरा है और चिराग है ना, दिया है। चिराग तले अंधेरा। चौ में छोटी की मात्रा ची, रमा की मात्रा राग, चिराग। ये मुहावरा है एक, ओके। त लमे की मात्रा ते, ले तले, अ अ में चंद्र बिंदु अ, धमे की मात्रा धे, रमा की मात्रा रा अंधेरा। चिराग तले अंधेरा। हाथ कंगन को आरसी क्या? हमा की मात्रा हाथ हाथ, कौमा की मात्रा कंगन कंगन, कौमा की मात्रा को, आर र स में बड़ी की मात्रा सी, आर सी, आधा क यमा की मात्रा या क्या। ये है आस्तीन का सांप। आ आधा स त में बड़ी की मात्रा तीन आस्तीन, क की मात्रा का, स की मात्रा सा सा में चंद्र बिंदु सा, प सांप, आस्तीन का सांप। नौ दो ग्यारह होना, नौ में की मात्रा नौ, दो में की मात्रा दो, आधा ग यमा की मात्रा ग्यारह ग्यारह, हमें की मात्रा हो, नमा की मात्रा ना होना, नौ दो ग्यारह होना। इसमें क्या हो जाएगा? चिराग तले अंधेरा, हाथ कंगन को आरसी क्या, ये क्या है? आस्तीन का सांप, नौ दो ग्यारह होना। ये क्या है बच्चों? मुहावरे हैं। ओके, चित्र को देख के हमने क्या बनाए? मुहावरे बनाए। क हम की मात्रा हो कहो, क हमा की मात्रा हा, न में बड़ी की मात्रा नहीं कहानी, वो में छोटी की मात्रा वी, ध में ध में की मात्रा धा, ध्या ल य विद्यालय, ग में छोटी की मात्रा गु, र में बड़ी की मात्रा रू, ज में बड़ी की मात्रा जी गुरुजी, छ में छोटे की मात्रा छु, आधा ट ट में बड़ी की मात्रा टी छुट्टी, ब में की मात्रा बंदर बंदर, ड में की मात्रा डंड, ड में की मात्रा डा, डा डंडा, प में की मात्रा पेड़ पेड़, क में की मात्रा के, ल में की मात्रा ला केला, त में की मात्रा ता, ल में बड़ी की मात्रा ली ताली, ब आधा च च में की मात्रा चे बच्चे, भ में बड़े ओ की मात्रा भूख भूख, इन इन स ब ध में की मात्रा दो, ध में की मात्रा दो, क में की मात्रा को, प ड़ क र पढ़कर, त में छोटे की मात्रा तू, म हमा की मात्रा हा, र में की मात्रा रे तुम्हारे, म न मन, म में की मात्रा मैं, मैं में की मात्रा मैं, क में छोटे की मात्रा कुछ कुछ, ब में की मात्रा बा, त में की मात्रा ते, ते में की मात्रा ते, आई आई, ह में की मात्रा हो, हो में की मात्रा हो, ग में बड़ी की मात्रा गी, इन इन सब सब, च में बड़ी की मात्रा ची, ज में की मात्रा जो, जो में की मात्रा जो, क में की मात्रा के, ब में की मात्रा बा, र में की मात्रा रे बारे, म में की मात्रा में, मैं में की मात्रा में, एक एक, छ में की मात्रा छो, ट में बड़ी की मात्रा टी छोटी, स में बड़ी की मात्रा सी, क हमा की मात्रा हा, न में बड़ी की मात्रा नी कहानी, ब न मा की मात्रा ना ओ बनाओ, अ प न में की मात्रा ने अपने, समा की मात्रा सात, ह में बड़ी की मात्रा थी, यो में की मात्रा यो, यो में की मात्रा यो, साथियों, क में की मात्रा को, स में छोटे की मात्रा सु, न मा की मात्रा ना ओ सुनाओ।
विद्यालय, गुरुजी, छुट्टी, बंदर, डंडा, पेड़, केला, ताली, बच्चे, भूख, इन शब्दों को पढ़कर तुम्हारे मन में कुछ बातें आई होंगी। तो बच्चों, जैसे विद्यालय, गुरुजी, छुट्टी, बंदर, डंडा, केला, पेड़, ताली, बच्चे, भूख, इन सब शब्दों को पढ़कर आपके मन में जो भी कुछ बातें आई होंगी, इन सब चीज़ों के बारे में एक छोटी सी कहानी बनाओ। आपको भी कहानी लिखना अब आना चाहिए। इनके बारे में आपको क्या करना है, छोटी सी कहानी बनानी है। जैसे बंदर के बारे में, विद्यालय के बारे में, आपकी कोई टीचर के बारे में, भूख के बारे में, बच्चों के बारे में, इन सब के बारे में छोटी छोटी कहानी बनानी है और अपने साथ वाले बच्चों को सुनाना है। आप कल छुट्टियाँ हो रही ना आपको, तो आप खेलते होगे ना, तो विद्यालय के बारे में, बंदर के बारे में आप लोग क्या करेंगे, कहानी बनाएँगे और आपस में सुनाएँगे। ओके। ऊ छमा की मात्रा छा, लो की मात्रा लो, उछालो। एक एक र में बड़े की मात्रा रू, ममा की मात्रा मा, ल रुमाल, यमा की मात्रा या, कमा की मात्रा कोई कोई, चौमा की मात्रा छो, टमा की मात्रा टा छोटा, समा की मात्रा सा, क प ड़मा की मात्रा ड़ा कपड़ा। कपड़ा। ऊ चौमा की मात्रा छा, ल कर उछाल कर, द में की मात्रा दे, ख में की मात्रा खो देखो, क में छोटी की मात्रा की, स कमा की मात्रा का किसका, र में बड़े की मात्रा रू, ममा की मात्रा मा, ल रुमाल, स ब समय की मात्रा से सबसे, उ में चंद्रबिंदु ऊ, चौमा की मात्रा चा ऊँचा, उ छ ल तमा की मात्रा ता उछलता, हमें की मात्रा है, र में बड़े की मात्रा रू, ममा की मात्रा मा, ल रुमाल, क में की मात्रा के, समा की मात्रा सात सात, ब में छोटी की मात्रा ब में छोटी की मात्रा बी, नमा की मात्रा ना बिना, क में छोटी की मात्रा कु च कुछ, बमा की मात्रा बा, बा में चंद्र बिंदु बा, ध में की मात्रा दे बांधे, ई समय की मात्रा से इसे और और, उ में चंद्र बिंदु ऊ, चौमा की मात्रा चा ऊँचा, क में की मात्रा कै, समय की मात्रा से कैसे, उ क्षमा की मात्रा छा, लमा की मात्रा ला उछाला, जमा की मात्रा जा, स क तमा की मात्रा ता सकता, हमें की मात्रा है। तो बच्चों क्या करना है, एक रुमाल या कोई छोटा सा कपड़ा उछाल कर देखना है। ओके, किसका रुमाल सबसे ऊँचा उछलता है। आपको क्या करना है, अपने साथ वालों के साथ एक रुमाल लेनी है या छोटा कपड़ा उछाल कर देखना है और देखना है कि किसका सबसे ऊँचा उछलता है। ओके, जिसका रुमाल या कपड़ा सबसे ऊँचा उछलता है। रुमाल के साथ बिना कुछ बांधे इसे और ऊँचा कैसे उछाला जा सकता है। रुमाल के साथ बिना कुछ बांधे इसे कैसा कैसे उछाला जा सकता है, उसको गोला बनाया जा सकता है ना, रुमाल का बांधा नहीं, उसी को गोला बना के उसको लपेट के उछाला जा सकता है ऊपर को। ओके, तो आप इसको करके देखना। ओके बच्चों, अब नेक्स्ट पेज में है स म ज समझ, स म ज द मा की मात्रा दा, र में बड़ी की मात्रा री, समझदारी। समझ समझदारी। रोमा की मात्रा रंग, गौमा की मात्रा गाई, रंगाई। सब आधा ब द शब्द, रोमा की मात्रा रंग रंग, सौम्य की मात्रा से ब नमा की मात्रा ना बना, हमै की मात्रा है। रंगाई शब्द रंग से बना है। ई सौ में बड़ी की मात्रा से इसी, त र तरह और और सौ आधा ब द शब्द ब नमा की मात्रा ना ओ बनाओ। रंगाई शब्द रंग से बना है, इसी तरह और शब्द बनाओ। रंग रंग रोमन की मात्रा रंग, गौमा की मात्रा गाई, रंगाई। रंग रंगाई। सौमा की जैसे रंग रंगाई बनाया है, सौमा की मात्रा साफ़ और साफ़, क्या हो जाएगा यहाँ पर? साफ़। सौ फमा की मात्रा फा ई सफ़ाई, साफ़ सफ़ाई। चढ़ चढ़ चढ़ाई, चढ़ मा की मात्रा ड़ा ई चढ़ाई। ओके। ब ब में छोटी की मात्रा बु न बुन, उनका क्या हो जाएगा? बुनाई। ब में छोटी की मात्रा बु, नमा की मात्रा ना ई बुनाई। ओके, जैसे बच्चों रंग रंगाई है ना, साफ़ सफ़ाई, चढ़ चढ़ाई, बुन बुनाई हो जाएगा। ओके, आधा क यमा की मात्रा या, स म ज में की मात्रा जी समझे, ज में छोटी की मात्रा जी न जिन, स आधा ब द म की मात्रा दो, दो म की मात्रा दो शब्दों, क में की मात्रा के, न में बड़ी की मात्रा नी, च में की मात्रा चे नीचे, र में की मात्रा रे, ख मा की मात्रा खा रेखा, ख में छोटी की मात्रा खी च खींच, खींच च में बड़ी की मात्रा ची खींची, ह में की मात्रा है ऊ न क मा की मात्रा का उनका, म त ल ब मतलब ब त मा की मात्रा ताओ बताओ। जिन शब्दों के नीचे रेखा खींची है उनका मतलब बताओ। जैसे रेखा खींची है ना, इनका मतलब बताना है। म में छोटे की मात्रा मुँह, ज में की मात्रा जे मुझे, ब में की मात्रा बै, ग न में बड़ी की मात्रा नी बैगनी, रंग रंग, क त ई कतई, अ आधा चौ, छ में की मात्रा छा अच्छा, न ह में बड़ी की मात्रा ही, हिमा की मात्रा ही नहीं, ल ग त की मात्रा ता लगता। मुझे बैगनी रंग कतई अच्छा नहीं लगता। लाइन किसके नीचे खींची है? कतई। कतई का क्या मतलब होता है? उनका मतलब लिखना है। ओके, कतई का मतलब होता है बिल्कुल। ब में छोटी की मात्रा बी, ल, क में छोटी की मात्रा कु, ल, बिल्कुल। कतई का मतलब होता है बिल्कुल। ओके, बिल्कुल।
ब ब में छोटी की मात्रा बी, आधा ल। अब है अ व में की मात्रा वन तो तो में बड़ी की मात्रा थी अवंती, नौ में की मात्रा ने, सौ में की मात्रा से ट सेठ, कौमा की मात्रा का, मौमा की मात्रा मन, सौ में बड़ी की मात्रा सु, बौमा की मात्रा बा, मनसूबा, भौमा की मात्रा भा, भा में चंद्र बिंदु भा, प भा, ल में छोटी की मात्रा ली, यमा की मात्रा या लिया। अवंती ने सेठ का मंसूबा भाप लिया। मंसूबा का मतलब होता है इरादा। ओके, मंसूबा। ई रोमा की मात्रा रा, दमा की मात्रा दा, इरादा। मोमे की मात्रा में, तमे छोटू की मात्रा तू, म हमा की मात्रा हा, रोमा की मात्रा रा, तुम्हारा, ह में छोटू की मात्रा हु, न में न र हुनर, तो मैं की मात्रा देख, नमा की मात्रा ना देखना, चौमा की मात्रा चाह, तमा की मात्रा ता चाहता, ह में बड़े की मात्रा हूँ, हूँ मैं चंद्र बिंदु हूँ। मैं तुम्हारा हुनर देखना चाहता हूँ। हुनर के नीचे है ना लाइन, तो हुनर का अर्थ होता है गुण या खूबी। ग में छोटे की मात्रा गुण गुण, ख में बड़े की मात्रा खूब, ब में बड़ी की मात्रा बी, खूबी, गुण या खूबी। स में की मात्रा से ट सेठ, ब में छोटे की मात्रा बु, ल में की मात्रा लंद बुलंद, आ व में की मात्रा वा ज आवाज, म में की मात्रा में, मैं में की मात्रा में, व में की मात्रा बो, ल में की मात्रा ला बोला। सेठ बुलंद आवाज में बोला। आवाज का मतलब क्या होता है? स्वर। आधा स वर स्वर। समय की मात्रा से ट सेठ, कौमा की मात्रा को ई आधा स यमा यमा की मात्रा या, या में र रे की मात्रा ईर्ष्या, हमा की मात्रा हो, नौमे की मात्रा ने ल, ग में बड़ी की मात्रा गी लगी। सेठ को ईर्ष्या होने लगी। ईर्ष्या का मतलब होता है जलन, ज ल न जलन। रोमा की मात्रा रंग रंग, कौमे की मात्रा के, बौमा की मात्रा बा, रोमे की मात्रा रे बारे, मौमे की मात्रा में, मैमा की मात्रा में, मौमे की मात्रा में मे, र में बड़ी की मात्रा री मेरी, कौमे की मात्रा कोई कोई, खमा की मात्रा खास खास, प सौमा की मात्रा पसंद पसंद, तौमा की मात्रा तो, हमै की मात्रा है न, हमें बड़ी की मात्रा ही, हिमा की मात्रा ही। रंग के बारे में मेरी कोई खास पसंद तो न, है नहीं। खास का अर्थ होता है, खास का मतलब होता है विशेष। वो में छोटे की मात्रा वी, सौ में की मात्रा से स, विशेष। तो बच्चों जो लाइन नीचे लाइन खींची गई है, कतई, कतई का मतलब बिल्कुल, मंसूबा का मतलब इरादा, हुनर का मतलब गुण या खूबी, आवाज का मतलब स्वर, ईर्ष्या का मतलब जलन, खास का मतलब विशेष। ओके।
अब नेक्स्ट पेज ओपन करेंगे। क में की मात्रा कै, सोमा की मात्रा सा कैसा, ल गमा की मात्रा गा लगा, आ फ त में बड़ी की मात्रा थी आफती, त में बड़ी की मात्रा थी आफती, आ आ फ त में बड़ी की मात्रा थी आफती, क में की मात्रा के, ब मा की मात्रा बा, र में की मात्रा रे आ, बारे, म में की मात्रा में, मैं में की मात्रा में, क में छोटे की मात्रा कु, च कुछ, व मा की मात्रा वा, आधा क य वाक्य, ल में छोटी की मात्रा ली, ख में की मात्रा खो लिखो। आफती के बारे में कुछ वाक्य लिखो। तो में छोटे की मात्रा तू, म तुम, उ स क में की मात्रा के कपड़े, उसके क प ड़ में की मात्रा णो कपड़ों, स आधा क ल सकल, स में बड़े की मात्रा सूरत सूरत, प में की मात्रा पा ल त में बड़े की मात्रा तू पालतू, प स में छोटे की मात्रा सु पशु, पालतू पशु, ब में छोटी की मात्रा बु, the the में छोटी छोटी की मात्रा बुद्धि, आ द में छोटी की मात्रा दी आदि, क में की मात्रा के, ब में की मात्रा बा, र में की मात्रा रे बारे, म में की मात्रा में, मैं में की मात्रा में, ब त मा की मात्रा ता बता, स क त में बड़ी की मात्रा ती शक्ति, ह में की मात्रा हो। आफती के बारे में कुछ वाक्य लिखो। तुम उसके कपड़ों, शकल सूरत, पालतू पशु, बुद्धि आदि के बारे में बता सकती हो। तो आफती के बारे में क्या लिखना है बच्चों, यहाँ पर वाक्य लिखने हैं, ओके। उसके कपड़ों, शकल सूरत, पालतू पशु और बुद्धि के बारे में हम बता सकते हैं, ओके। तो हम लिखेंगे आ फ तो में बड़ी की मात्रा थी आफती, ब ह में छोटे की मात्रा उ त बहुत, ब में छोटे की मात्रा बु, ब में छोटे की मात्रा बु, ध द में छोटी की मात्रा दी, ममा की मात्रा मान बुद्धिमान, थमा की मात्रा था। आफती बहुत बुद्धिमान था। उ स क में बड़ी की मात्रा की उसकी, स आधा क ल सकल, स में बड़ी की मात्रा सूरत सूरत, अ आधा च, छ में बड़ी की मात्रा ची अच्छी, थ में बड़ी की मात्रा थी, व ह वह, स में छोटी की मात्रा सी र सिर, प र पर, टॉप टॉप ओ की मात्रा टो, प में बड़ी की मात्रा पी टोपी, प ह न तमा की मात्रा ता पहनता, थमा की मात्रा था। वह सिर पर टोपी पहनता था।
उ स न में की मात्रा ने उसने, एक एक, घ में की मात्रा घोड़ अमा की मात्रा घोड़ा, पमा की मात्रा पाल पाल, र खमा की मात्रा खा रखा, थमा की मात्रा था। उ स न में की मात्रा ने उसने, अ प न में बड़ी की मात्रा ने अपनी, प में छोटी की मात्रा बु, द में छोटी की मात्रा दी बुद्धि, स में की मात्रा से एक एक, प ह ल वमा की मात्रा वान पहलवान, क में की मात्रा को, ह रमा की मात्रा रा, यमा की मात्रा या रहाया हराया, थमा की मात्रा था। तो आपती के बारे में हमने उसकी शकल सूरत, कपड़े, पालतू पशु, बुद्धि के बारे में हमने वाक्य बना दिए। ओके, आफती बहुत बुद्धिमान था, उसकी शकल सूरत अच्छी थी, वह सिर पर टोपी पहने टोपी पहनता था, उसने एक घोड़ा पाल रखा था, उसने अपनी बुद्धि से एक पहलवान को हराया था। ओके, दिख रहा ना बच्चों आपको? तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जमे की मात्रा जोड़, अमे की मात्रा रे जोड़े, ढ में बड़े की मात्रा ढूंढ, ढू में चंद्र बिंदु ढूंढ, ढ में की मात्रा ढो ढूंढो, जोड़े ढूंढो। द में छोटी की मात्रा दी न दिन, द में बड़ी की मात्रा दी न दिन, म में की मात्रा मे, ल में की मात्रा मेला, म में की मात्रा मैं, ल में की मात्रा ला मेला। जैसे दिन दिन भी होता है, मेल मेला भी होता है, मेला भी होता है। ऊपर ऊपर, द में छोटी की मात्रा दिए दिए, गए गए, सब द में की मात्रा दो, दो में की मात्रा दो, शब्दों, क में की मात्रा के, ज में की मात्रा जोड़, में की मात्रा ड़ो जोड़ो, म में की मात्रा में, मैं में की मात्रा में, क में की मात्रा केवल केवल, एक एक, ममा की मात्रा मात्र, त्रमा की मात्रा ता मात्रा, ब द ल में बड़ी की मात्रा ली बदली, गई गई, ह में की मात्रा है, क में छोटी की मात्रा की, स में बड़ी की मात्रा सी किसी, भ में बड़ी की मात्रा भी, म में की मात्रा मात्र, म की मात्रा ता मात्रा, क में की मात्रा को, ब द ल न में की मात्रा ने बदलने, स में की मात्रा से, अ थमेर और रेप की मात्रा अर्थ, भ में बड़ी की मात्रा भी, ब द ल बदल, ज में की मात्रा जा, त में की मात्रा ता जाता, ह में की मात्रा है। ऐ समय की मात्रा से ऐसे और और, ज में की मात्रा जोड़, अ में की मात्रा रे जोड़े, ब न की मात्रा ना ओ बनाओ, द में की मात्रा दे, ख में की मात्रा खे, खे में की मात्रा खे, क में की मात्रा क न कौन, स ब स में की मात्रा से सबसे, आधा ज य में की मात्रा या, द में की मात्रा दा ज़्यादा, ज में की मात्रा जोड़, अ में की मात्रा रे जोड़े, ढ में बड़े की मात्रा ढूंढ, ढू में चंद्रबिंदु ढूंढ ढूंढ, प में की मात्रा पा, त में की मात्रा ता पाता, ह में की मात्रा है। दिन दीन, मेला मेला, इन दोनों का अलग अलग अर्थ है, ओके। ऊपर दिए गए शब्दों के जोड़ों में केवल एक मात्रा बदली गई है। किसी भी मात्रा को बदलने से अर्थ भी बदल जाता है। ऐसे और जोड़े बनाओ, देखें कौन सबसे ज़्यादा जोड़े ढूंढ सकता है। तो बच्चों क्या करते हैं, हमने ऐसे ही जोड़े बनाने हैं, ओके। तो हम जोड़े बनाते हैं, जैसे देखो अ आधा नौ नौ, अन्न है ना अन्न, अ आधा नौ य अन्य। ये अन्य का मतलब दूसरा, अन्न का मतलब जो हम अनाज खाते हैं, ओके। अ नौ में छोटी की मात्रा नी, ल अनिल का मतलब हवा होता है, अ न ल अनल, नल का मतलब आग होता है। इ त्र इत्र, इतर इतर, ग्रह ग्रह, ग्रह ग्रह, ओके। तो ऐसे हमको इसको लिखना है, ओके। रंग रंग, राग राग, ओके। पवन पवन, पावन पवन, इन दोनों का अर्थ भी अलग अलग होता है, ओके। The they the में की मात्रा देव देव, द में ऐ की मात्रा दैव दैव। स म ममा की मात्रा म न सामान समान, सा म न सामान। समान का अर्थ होता है एक समान, ओके। सामान का अर्थ जो हम सामान लाते हैं, ओके। तो बच्चों हमने अलग अलग शब्द जोड़े ढूंढ लिए हैं। अन्न अन्य, अनिल अनल, इत्र इतर, ग्रह ग्रह, रंग राग।
पवन पावन, देव देव, समान सामान, ओके? तो ऐसे ही आप लोगों को लिखना है, ओके? तो नेक्स्ट पेज में क्या है बच्चों अब? आधा क यमा की मात्रा या ह में आई की मात्रा है, फ मा की मात्रा फा, ल त में बड़ी की मात्रा तू फालतू। क्या है फालतू? क भ में बड़ी की मात्रा भी कभी, क भ में बड़ी की मात्रा भी कभी, ह म हम, अ प न में बड़ी की मात्रा नहीं अपनी, ब मा की मात्रा बात बात, क र त में की मात्रा ते करते हुए, ऐ समय की मात्रा से ऐसे, स ब द शब्द, भ में बड़ी की मात्रा भी, ब में की मात्रा बो ल बोल, द में की मात्रा दे, त में की मात्रा ते देते, ह में की मात्रा है, है की मात्रा है, ज में छोटी की मात्रा जी न, क में बड़ी की मात्रा की जिनकी, क में की मात्रा कोई कोई, ज र में बड़ी की बड़े ओ की मात्रा रू र त जरूरत, न ह में बड़ी की मात्रा ही, हिमा की मात्रा ही नहीं, ह में ओ की मात्रा हो, त में बड़ी की मात्रा ती होती। ई स में बड़ी की मात्रा सी इसी तरह तरह, इन इन, व में की मात्रा वा आधा क, य में की मात्रा यो, यो में की मात्रा यो, म में की मात्रा मैं, मैं में की मात्रा मैं, क में छोटे की मात्रा कुछ अकुछ, स ब द शब्द, फ में की मात्रा फा ल त में बड़ी की मात्रा तू फालतू, ह में की मात्रा है, है में की मात्रा है, ऊ न ह में की मात्रा है, है में की मात्रा है, ढ में बड़े की मात्रा ढू, ढू में चंद्र बिंदु ढू, ड कर ढूंढ कर, अलग अलग कर में की मात्रा रो करो। कभी कभी हम अपनी बात करते हुए ऐसे शब्द भी बोल देते हैं जिनकी कोई ज़रूरत नहीं होती। इसी तरह इन वाक्यों में कुछ शब्द फालतू हैं, उन्हें ढूंढकर अलग करो। बमा की मात्रा बा, जमा की मात्रा जा, र बाजार, समय की मात्रा से, ह रमा की मात्रा रा हरा, ध न में छोटी की मात्रा नी, यमा की मात्रा या धनिया, प आधा त, त में बड़ी की मात्रा ती पत्ती, भ में बड़ी की मात्रा भी, ल में की मात्रा ले, आना आना। बाजार से हरा धनिया पत्ती भी ले आना। तो बच्चों धनिया तो पत्ती होती है ना, तो इसमें पत्ती हमने फालतू बोल दिया, ओके। बाजार से हरा धनिया पत्ती ले आना, तो ये क्या है, फालतू है, ओके। प आधा तो, तो में बड़ी की मात्रा ती पत्ती, ओके, ये हमने अलग कर दिया, ओके। एक एक, प में बड़ी की मात्रा पी, ल में की मात्रा पीला, प क में की मात्रा पका, प प में बड़ी की मात्रा पी, त में की मात्रा ता पपीता, क में की मात्रा का ट कार, ल में की मात्रा लो। एक पीला पका पपीता काट लो, एक पका पपीता काट लो भी हम कह सकते थे ना, पीला तो पका पपीता होगा ही ना, इसमें क्या है, पीला फालतू का शब्द है जो हमने फालतू बोला, ओके। अरे रस में इतनी सारी ठंडी बर्फ क्यों डाल रखी, अरे रस में इतनी सारी ठंडी बर्फ क्यों डाल दी, तो इसमें क्या है, ठंडी।
बर्फ़ तो ठंडी होती है ना तो इसमें क्या है? ठमे की मात्रा ठंड डमे बड़ी की मात्रा डी ठंडी। जेबा बगीचे से दो ताजे नींबू तोड़ लो। बगीचे में उस समय तोड़ेंगे तो ताजे ही होंगे ना नींबू तो इसको हम अलग करेंगे। ताजे हमने फालतू बोला, ओके? तोमा की मात्रा ता जौमे की मात्रा जे ताजे। बौमे की मात्रा बे, कौमा की मात्रा का, र बेकार, कौमे बड़ी की मात्रा की, फौमा की मात्रा फा, ल, तौमे बड़ी की बड़े की मात्रा तू फालतू, बौमा की मात्रा बा, त बात, म, त मत, क, र की मात्रा रो करो। बेकार की फालतू बात मत करो। बेकार की बात तो फालतू ही होती है ना तो हम इसको फालतू को अलग कर देंगे। फौमा की मात्रा फा, ल, तो बड़े की मात्रा तू फालतू। तो ये फालतू हमने क्या बोल दिया? कुछ आ, फालतू बोल दिया ओके? तो बच्चों बाज़ार से हरा धनिया पत्ती ले आना। पत्ती को हमने अलग कर दिया ये हमने फालतू बोला। और है एक पीला पका पपीता काट लो पीला। अरे रस में इतनी सारी ठंडी बर्फ़ क्यों डाल दी? तो इसमें फालतू क्या है? ठंडी, क्योंकि बर्फ़ तो ठंडी होती है ना। जेबा बगीचे से दो ताज़े नींबू तोड़ लो। इसमें हमने क्या बोला? ता, ताज़े फालतू बोल दिया, ओके? बेकार की फालतू बात मत करो। इसमें क्या है? फालतू। तो बच्चों, ये चैप्टर आपका ख़त्म हो गया है। कब आऊँ वाले किस्से को चित्रकथा के रूप में लिखो। तो इसको हम कॉपी में करेंगे, ओके? तो मैंने क्या कराया आपको, मैं दिखाती हूँ। आपको भी बहुत अच्छी तरह बुक फिल करनी है। फ़र्स्ट पेज में मैंने ये कराया आपको, देखिए। दिख रहा है ना आपको? फ़र्स्ट पेज में ये कराया मैंने। अब सेकंड पेज में मैंने सेकंड पेज में ये कराया और इसके बाद देखिए, बहुत अच्छी तरह बुक फिल करनी है आपको। और इस पेज में मैंने दिख रहा है ना, ये कराया आपको, ओके। और लास्ट पेज में ये कराया, ओके। तो आपको बुक फिल करनी है, ओके। Thank you.